SSC GD constable के दोस्तों एडमिट कार्ड एक और रीजन के आ चुके हैं, तो आप एसएससी जीडी के एडमिट कार्ड को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और एसएससी जीडी के किस रीजन के एडमिट कार्ड आए हुए हैं और बाकी जो बचे हुए रीजन यानी कि जो बचे हुए स्टेट हैं उनके एडमिट कार्ड कब तक आएंगे, पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। उससे पहले दोस्तों चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मैं जो भी नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। एसएससी जीडी के एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के लिए आपको एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है। उसके बाद एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे रीजन आ जाएंगे। अब आप कौन से रीजन पे हैं ये आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ पे दोस्तों साउथर्न रीजन के एडमिट कार्ड दोस्तों और आ चुके हैं, तो हम इस रीजन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा कांस्टेबल जीडी इन सेंट्रल, इस तरह से आप यहाँ पे देख सकते हैं। Now the application status, यानी कि अभी जो है वो आपका एप्लीकेशन स्टेटस आया हुआ है। तो एप्लीकेशन स्टेटस आप यहाँ से चेक कर सकते हैं कि आपका एप्लीकेशन जो है वो एक्सेप्ट किया गया है या नहीं। तो हम एप्लीकेशन स्टेटस को चेक करने के लिए इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के यहाँ से चेक कर सकते हैं और डेट ऑफ बर्थ डाल के। तो रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालेंगे और now your application status पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं। अब अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर खो गया है, तो यहाँ पे कैंडिडेट अपना नाम और डेट ऑफ बर्थ डाल करके भी यहाँ से एप्लीकेशन स्टेटस चेकआउट कर सकते हैं।
तो दोस्तों अब बात करते हैं कि आपको एडमिट कार्ड कितने दिन पहले देखने को मिलेगा। तो दोस्तों एडमिट कार्ड आपको आपकी एग्जाम डेट के चार दिन पहले देखने को मिलेगा।
आपकी एग्ज़ाम डेट का मतलब होता है कि आपका जितनी तारीख को एग्ज़ाम है उसके चार दिन पहले आपको एडमिट कार्ड देखने को मिलेगा। ये केवल एप्लीकेशन स्टेटस है, यहाँ से आपको एग्ज़ाम डेट, एग्ज़ाम सिटी और शिफ्ट का पता चल जाता है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। बाकी अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, हम आपके क्वेश्चन का जवाब अवश्य देंगे। Thank you.